नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज आपको मैं बताऊंगा कि क्या कारण था जो भगवान परशुराम ने 21 बार क्षत्रियों का विनाश किया। दोस्तों, भगवान विष्णु के छठे अवतार माने जाते हैं भगवान परशुराम, जिन्होंने 21 बार हैहयवंशी क्षत्रियों को समूल नष्ट किया था। आखिर ऐसा क्या हुआ था कि भगवान परशुराम को इस वंश का नाश करना पड़ा, वो भी एक या दो बार नहीं बल्कि 21 बार। पुराणों में इसके बारे में एक कथा प्रचलित है दोस्तों, आइए जानते हैं इस कथा के बारे में। दोस्तों, पौराणिक कथाओं के अनुसार सहस्त्रार्जुन एक हैहयवंशीय राजा थे। ऋषि वशिष्ठ के श्राप के कारण सहस्त्रार्जुन की मति मारी गई और उसने परशुराम के पिता जमदाग्नि के आश्रम में एक कपिला कामधेनु गाय को देखा और उसे पाने की लालसा से वह कामधेनु को बलपूर्वक आश्रम से ले गया। जब भगवान परशुराम को यह बात पता चली तो उन्होंने पिता के सम्मान की खातिर कामधेनु वापस लाने की सोची और सहस्त्रार्जुन से उन्होंने युद्ध किया। युद्ध में सहस्त्रार्जुन की सभी भुजाएं काट डाली भगवान परशुराम ने और उसका वध भी कर डाला। तब सहस्त्रार्जुन के पुत्रों ने प्रतिशोधवश परशुराम की अनुपस्थिति में उनके पिता जमदाग्नि को मार डाला। दोस्तों, परशुराम की मां रेणुका पति की हत्या से विचलित होकर उनकी चिताग्नि में प्रविष्ट होकर सती हो गई। इस घटना ने भगवान परशुराम को क्रोधित कर दिया। तब उन्होंने संकल्प लिया कि मैं हैहय वंश के सभी क्षत्रियों का नाश करके ही दम लूंगा। दोस्तों, क्रोधाग्नि में जलते हुए भगवान परशुराम ने सर्वप्रथम हैहयवंशियों की माहिष्मती नगरी पर अधिकार किया। उसके उपरांत कार्तवीर्यार्जुन का वध किया। कार्तवीर्यार्जुन के दिग्वंत होने के बाद उनके पांच पुत्र जयध्वज, शूरसेन, शूर, वृष और कृष्ण उनके अस्तित्व की लड़ाई लड़ते रहे। इसी तरह उन्होंने अहंकारी और दुष्ट प्राकृत के हैहयवंशीय क्षत्रियों से 21 बार युद्ध किया और उनका नाश किया। दोस्तों, अगर आपको ये रोचक कथा, ये पौराणिक कथा अच्छी लगी है तो हमारा चैनल लाइक और SUBSCRIBE करना ना भूलें। साथ ही कोई विचार है, कुछ कहना चाहते हैं आप हमें, तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। इसी के साथ मैं राहुल आपसे विदा लेता हूं। नमस्कार, शुभ रात्रि।